कुक्वित प्रतिभा में आपका बहुत बहुत सागत है जब भी कभी बारिश का मोसम होता है तब हमारे दिमाग में एक ही चीज आती है कुछ चटपटा खाने का उसमें भी चाय के साथ अगर पकोड़े मिल जाए और पकोड़ों में भी ब्रेड पकोड़ा मिल जाए तो क्या एकदम बाजार जैसा ब्रेड पकोडा घर पे ही ब्रेड पकोडा देखके आपको भी खाने का मन कर रहा है न तो देर की इस बात की तो चलिए हम बनाने जाते हैं ब्रेड पकोडा ब्रेड पकोडा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आलू को बॉयल कर लिया है चटनी बनाने के लिए आलू का अच्छे से बॉइल होना बहुत जरूरी है तभी ये अच्छे से मैश हो पाएगे और इसमें गुटली नहीं बनेगी और हमारी चटनी अच्छे से बनेगी तो में अच्छी मात्रा में पोटेशियम, मैगनेशियम, फेटामीन बी और जिंक होता है जहसे आलू खूबसुरत तवचा का वरदान माना जाता है बालो की हेल्थ के लिए भी अच्छा माना जाता है इसे अच्छी बात ये है आलू में कोलेस्टेराल 0% होता है याने कि आपके हर्ड के हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है आलू बहुत अच्छे से मैश हो गाया है इसमें एक भी गुटली नहीं बची डालने के लिए हरे मिर्च अद्रग और लसुन का पेस्ट मैने पहले से ही बना के रखा है एं टीस्पून ये पेस्ट मैं इस यह सब अच्छे से मिल जाएं आपकी ब्रेड पकोड़ा में बहुत ही तेस्ट आ जाएंगी डियोट नी देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गई है इस चटनी को ऐसे ही मिलाने का है बिल्कुल कंजूशी नहीं करने का तभी आपकी ब्रेट पकोड़े की टेस्ट बहुत अच्छी आईगे हारी चटनी बनके एकदम तैयार है बाद हम चलते हरी चटनी बनाने के लिए हरी चटनी बनाने के लिए यह है धनिया अद्रक के टुकडे बाइसुन हरी मिर्चली है मैंने इन सभी इंक्रिडियंट को हम ग्राइंडिंग जार में पीसने के लिए ले ले लेते हैं जो हरा धनिया की चटनी हम बना रहे यह बहुत ही हेल्दी होती है रोग प्रतिकारक्षमता को बहतर बनाती है कम करने के लिए भी हेल्प करती है और इतना ही नहीं ब्लड शुगर लेवल को कल्ट्रोल करना या डाइजेशन को बहतर बनाने के लिए भी बहुत अच्छी मानी जाती है इस चटनी में दही डालना बहुत जरूरी है दही से चटनी में टेस्ट बहुत अच्छी आएगी और चटनी काली नहीं पड़ेगी डाला है एक टेबल स्पून पानी इसलिए डालना है ताकि इसका गोल अच्छे से बने अब मैं इन सभी मिश्रन को मिक्सी में अच्छे से प दिखाती हूं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी बनी है अब मैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए एक बावल में एक कब बेसन का आटा लेती हूं अगर सभी आटों के कंपेरेजम में देखा जाए तो बेसन में प्रोटीन की मातरा सबसे अच्छी होती है यहने हाप टीजपून मिर्ची पाउडर हाप टीजपून नमक सभी सामगरी का हम गोल बना लेते हैं गोल बनाते वक्त आपको यह याद रखना है कि इसमें लंप्समा ना रहे जा है गोल बना ले के लिए हम लेते हैं पानी मैंने पहले हाफ कप लिया है और उसके बाद मैं पूरे लंप्स ना मिट जाए लखना है कि इसमें अगर आपको खाने का सोडा या मिठा सोडा डालना है से लास्ट में डाले और उसको बाद में अच्छे से मिला ले अच्छे से नहीं मिलेगा तो इसको फुला-फुला टेक्शर नहीं आएगा मैंने लिए है दो ब्रेड एक ब्रेड पे मैं तोमाटो केचप लगा रही हूं तोमाटो केचप आपको अच्छे से चारो साइड से लगे ऐसा लगाना चाहिए उसके बाद दूसरी ब्रेड को लगाने के लिए भी जो हमने हरी चटनी बना के रखी है वो हरी चटनी में लगा रही हूं तोमाटो केच तो भी ने चलेगा अगर यह लगाई तो इससे टेस्ट अच्छा आएगा और लुक भी बड़ी आएगा अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ ने जो बटाटा की चटनी बना के रखी थी उस चटनी को हम स्टफ कर लेते हैं इस ब्रेड के ऊपर अच्छे से ब्रेड की चटनी को इसमें स्टफ करके बहर के यहां रखा हुआ है अब हम इस ब्रेड को हमने जो गोल बना के रखा है बेसन का उसमें डुबा देते हैं आपको याद रखना है कि यह जो बेसन का मिश्रन है यह ब्रेड के चारों और लगना चाहिए कि कोई एक बाजू इसकी छू इस घूल में डुबाना है उससे पहले ही आपको ग्यास पей कड़ाई में तेल गरम करने के लिए रखना है डालने से पहले आपको चेक करना है कि तेल अच्छे से गरम हुआ की नहीं तो ब्रेड को तेल में डालते वक्त यह याद रखना है कि इसको बहुत धीरे से डालना ह अब ये fry होते वक्त इसके उपर आपको तेल डालते रहना है ताकि अच्छे से fry हो जाए उपर वाली साइड से भी ये पकोडा सेट होने के बाद आपको इसको उपर नीचे गुमाते रहना है उसको अच्छे से fry होने के लिए हमारा ब्रेट पकोडा बहुत अच्छे से fry हो र का मन कर रहा है ना आपको इस ब्रेड पकोडा को मैं कट करके दिखा देती हूं घAK 예 मैंने कट किया देखो दोंडों साइड से कितना अच्छा कलर दिख रहा है इसमें मैंने केचप लगाया ॰ेड़ी से रेड कलर आया है दूसरी साइड में हरी हरी चटनी की बज़े से ग्रीन कलर आया और बीच में आलू की बज़े से यह एलोईश कलर आया है तो यह कलर कॉंबिनेशन भी बहुत अच्छे दिख रहे है रेडी ब्रेड पकोडा मैं सरू करने के लिए लेती हूं देखिए आप यह चाय के साथ भी बहुत बढ़िया से खा सकते हैं ऐसे ही डेली टेस्टी यमी और हेल्दी डीशेश के लिए अपनी मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए आइक और शेर करना ना भूले अब मिलते हैं नेक्स्ट र झाल झाल